नमस्कार। प्रिय विद्यार्थियों, मैं Mahavir Singh associate professor, government Lohia college Churu आप सभी का स्वागत करता हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस व्याख्यान में हम रेशियो एनालिसिस से, से संबंधित जो आपको पीछे जो वीडियोस में जिसमें आपको वर्णन किया गया था कि कितने प्रकार के रेशियोज होते हैं, उनसे संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स अपन लेते हैं जिससे इसकी एक प्रैक्टिस हो सके कि जो विभिन्न प्रकार के जो रेशियोज जिनके फॉर्मूले अपन ने अध्ययन किए थे तो उनका यूज किस प्रकार से किया जाता है। इस संबंध में अपन एक प्रॉब्लम लेते हैं। पहले सबसे पहले ये प्रॉब्लम आपके सामने है जिसमें gross profit twenty percent on sales है और उसके अमाउंट साठ हज़ार रुपये है। शेयर होल्डर की इक्विटी पचास हज़ार रुपये है। Credit sales to total sales eighty percent है। Total assets turnover based on sales three times है। Inventory turnover based on cost of sales eight times है। Average collection period three hundred sixty days in year मानते हुए एटीन डेज है। करंट रेशियो वन पॉइंट सिक्स है और long term debt to equity forty percent है। ये बैलेंस शीट का फॉर्मेट आपको दिया गया है, इसको फिलअप करना है। तो सबसे पहले अपन दी गई इंफॉर्मेशन के आधार पर जब अपन देखेंगे तो चूँकि अपने को सेल्स नहीं दी गई है, लेकिन जो ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो दिया गया है, तो अगर इस ग्रॉस प्रॉफिट के रेशियो के हिसाब से अपन देखें तो जो सेल्स की अमाउंट है वो sixty thousand into hundred upon twenty के हिसाब से, क्योंकि जैसे सेल्स के ऊपर बीस रुपये है, सेल्स सौ रुपये है तो ग्रॉस प्रॉफिट बीस रुपये है, तो जो ग्रॉस प्रॉफिट बीस रुपये है तो सेल्स सौ रुपये है, इसलिए सौ upon twenty into sixty thousand तीन लाख रुपये आएगा। तो ये सेल्स की अमाउंट तीन लाख रुपये आ गई। क्योंकि सेल्स की अमाउंट अपने को इसलिए चाहिए कि टोटल सेल्स का एटी परसेंट क्रेडिट सेल्स होती है, फिर एसेट्स टर्नओवर भी सेल्स के बेसिस पर निकलता है, तो फिर एवरेज कलेक्शन पीरियड में भी क्रेडिट सेल्स काम आती है, तो इसलिए ये सेल्स को जानना अपने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो अब अपन कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को निकालते हैं, तो इसमें से ट्वेंटी परसेंट माइनस कर देंगे, साठ हज़ार ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर देंगे तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये की कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगी। क्रेडिट सेल्स जो है वो इसका एटी परसेंट है, तो ये दो लाख चालीस हज़ार रुपये की क्रेडिट सेल्स हो जाएगी। इसके बाद में अपन आते हैं एक रेशियो जो है इंपॉर्टेंट रेशियो जो टोटल एसेट्स टर्नओवर रेशियो है। ये total assets turnover ratio three times दिया हुआ है और इसका थ्री टाइम्स दिया हुआ है, तो sales upon total assets equal to three है, तो टोटल असेट्स आ जाएंगी एक लाख रुपए की, यानी टोटल असेट्स एसेट साइड का टोटल एक लाख रुपये आएगा।
इसके बाद में इन्वेंट्री टर्नओवर है, चूँकि based on cost of sales है, यानी cost of sales upon closing stock is equal to eight. हमारे पास में ओपनिंग स्टॉक नहीं है इसलिए एवरेज स्टॉक नहीं ले सकते, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दो लाख चालीस हज़ार रुपये, क्लोजिंग स्टॉक अपॉन नीचे करेंगे is equal to आठ है तो क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा तीस हज़ार रुपये। तो अब तक की अगर अपन देखें तो अपने पास क्लोजिंग स्टॉक यानी इन्वेंट्री आ गया, अपने को असेट साइड का टोटल अपने सामने है। अब आगे अपन चलते हैं, देखिए एवरेज कलेक्शन पीरियड आपको दिया हुआ है debtors upon credit sales into three sixty equal to अट्ठारह। तो ऐसी स्थिति में अपन डेटर्स के अमाउंट जब अपन करेंगे तो बारह हज़ार रुपये आ जाएगा। यानी दूसरी अपने इस बैलेंस शीट के आइटम्स को जब अपन फिलअप करेंगे तो डेटर्स अठारह हज़ार रुपये हो जाएंगे, इन्वेंट्री तीस हज़ार रुपये हो जाएगी। अब एक रेशियो है long term debt to equity, यानी जो लॉन्ग टर्म डेट का इक्विटी से रेशियो है वो फोर्टी परसेंट है, वो फोर्टी परसेंट है लॉन्ग टर्म डेट और इक्विटी का। तो शेयर होल्डर्स इक्विटी आपको पचास हज़ार रुपये दी गई है, यानी लॉन्ग डेट अपॉन पचास हज़ार is equal to forty upon hundred है, तो लॉन्ग टर्म डेट जो है वो पचास हज़ार इंटू फोर्टी परसेंट करेंगे तो बीस हज़ार रुपये आ जाएगा। यानी लॉन्ग टर्म डेट अमाउंट आ गई बीस हज़ार रुपये आ जाएगी और शेयर होल्डर्स इक्विटी आपको पचास हज़ार रुपये दी गई है। तो ऐसी स्थिति में क्रेडिटर्स भी वैसे निकल जाते हैं, क्योंकि जब टोटल असेट्स आपके सामने है एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए में अगर आप पचास हज़ार और बीस हज़ार रुपये यानी सत्तर हज़ार रुपये जब घटाते हैं तो क्रेडिटर्स तीस हज़ार रुपये आ जाते हैं। चलिए फिर भी अपन आगे चलते हैं। ये क्रेडिटर्स के अमाउंट जो है वो तीस हज़ार रुपये आ गई इस तरीके से, तो क्रेडिटर्स अमाउंट यानी लाइबिलिटी साइड अपनी फिलअप हो जाती है। इसके बाद में देखिए करंट रेशियो आता है, करंट असेट्स अपन करंट लाइबिलिटीज़, ये आपको वन पॉइंट सिक्स दिया हुआ है, तो करंट असेट्स कितना आ जाएगा, करंट असेट्स अड़तालीस हज़ार रुपये हो जाएगा। तो करंट असेट्स अड़तालीस हज़ार रुपये हो जाएगा, लेकिन करंट असेट्स में अपनी तीन चीज़ें हैं, कैश, डेटर्स और इन्वेंट्री। तो डेटर्स और इन्वेंट्री अपने को पता है, ये माइनस करेंगे तो कैश आ जाएगी छः हज़ार रुपये, तो कैश छः हज़ार रुपये आ जाएगी, डेटर्स बारह हज़ार रुपये हैं, इन्वेंट्री तीस हज़ार रुपये हैं, तो बाकी राशि फिक्स्ड असेट्स आ जाएगी, तो फिक्स्ड एसेट्स की अमाउंट बावन हज़ार रुपये आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से जो है ये अपना जो है वो टोटल जो है वो हो जाता है एक लाख रुपये, इनकी टोटल फिक्स्ड एसेट्स भी आ गई। तो इस साइड की सारे आइटम्स आ गए और अब अपन बैलेंस शीट को आराम से बना सकते हैं। तीस, बीस, पचास, छः हज़ार, बारह हज़ार, तीन हज़ार, तीस हज़ार और बावन हज़ार, एक लाख रुपये का टोटल हो जाता है दोनों साइड का। तो ये अपना एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था। ये मिसिंग फिगर के आधार पर आपको फाइनेंशियल अकाउंट्स तैयार करने होते हैं। तो कहने का अभिप्राय ये है कि आपको हर टाइप के रेशियो का पहले आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि जिस प्रकार की इन्फॉर्मेशन जैसी होती है उस इन्फॉर्मेशन को काम में लेते हुए ही अपने को इसमें करना होता है। नेक्स्ट अपन देखते हैं, एक क्वेश्चन और लेते हैं अपन। एक कंपनी के चिट्ठे से किए गए अनुपात निम्नलिखित हैं और ये चिट्ठा आपको बनाना है। तो इसमें देखिए सबसे पहले करंट लाइबिलिटीज़ मान लीजिए एक रुपया है, करंट असेट्स 2.5 है, लिक्विडिटी रेशियो 1.5 है, लिक्विडिटी रेशियो यानी current assets upon liquid assets, sorry liquid liabilities, तो नहीं मतलब liquid assets upon liquid liabilities अपन करते हैं तो 1.5, सॉरी करंट लाइबिलिटीज़ करते हैं तो 1.5 आता है। और स्टॉक टर्नओवर रेशियो जो है एसेट्स, हाँ तो जैसे देखिए ये करंट असेट्स 2.5 हैं और करंट लाइबिलिटीज़ 1 है, लिक्विडिटी रेशियो 1.5 है। लिक्विडिटी रेशियो होता है liquid assets upon current liabilities, तो वो 1.5 है। स्टॉक टर्नओवर रेशियो जो है, अब ये रेशियो दिए गए हैं, है ना, तो ratio based on cost of goods sold है, stock turnover fixed assets based on sales है, gross profit as percentage on sales दिया गया है 20%, debtors collection period two months है, वर्किंग कैपिटल 3 लाख रुपए की है, शेयर होल्डर्स कैपिटल 5 लाख रुपए की है, और रिजर्व्स एंड सरप्लस जो है वो कितनी है, 2.5 लाख रुपए है। रिजर्व्स एंड सरप्लस 2.5 लाख रुपए है। तो ये अपने को आइटम्स जो है वो दिए हुए हैं, इनके बेसिस पर अपन जो है वो पता लगाते हैं कि देखिए क्या है। तो सबसे पहले जैसे करंट एसेट्स रेशियो दिया है, करंट एसेट्स 2.5 हैं और करंट लाइबिलिटीज़ 1 है, तो वर्किंग कैपिटल कितनी हो जाएगी, 2.5 माइनस वन यानी 1.5 वर्किंग कैपिटल आ जाएगी। भाई अगर एक रुपये का करंट लाइबिलिटीज़ हैं, ढाई रुपये की करंट एसेट्स हैं, तो वर्किंग कैपिटल 1.5 हो जाएगी। So if working capital is equal to three lakh then current assets कितनी हो जाएगी, वर्किंग कैपिटल अपने को दे दी गई है 3 लाख रुपए है, तो करंट असेट्स आ जाएगी 5 लाख रुपए और करंट लाइबिलिटीज़ हो जाएंगी 2 लाख रुपए। तो जब वर्किंग कैपिटल इससे मालूम हो जाती है, वर्किंग कैपिटल दी गई है तो करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटीज़ दो, तो 5 लाख और 2 लाख रुपए जो है वो करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटीज़ आ जाएंगे। अब दूसरा जैसे रेशियो लिक्विड रेशियो दिया है 1.5, तो इसमें अपने का रेशियो है कि liquid assets upon current liabilities equal to 1.5 होता है, लिक्विड रेशियो जो होता है वो। अब अपने करंट लाइबिलिटीज़ मालूम है तो लिक्विड एसेट्स आ जाएंगी, liquid assets upon current liabilities 2 lakh into तो is equal to कितना हो जाएगा, 1.5 हो जाएगा। तो लिक्विड एसेट्स आ जाएंगी 3 लाख रुपए की। लिक्विड एसेट्स कितनी आ जाएंगी, 3 लाख रुपए की आ जाएंगी लिक्विड एसेट्स, ठीक है। इसके बाद में अपना आगे चलते हैं। देखिए जब लिक्विड एसेट्स 3 लाख रुपए आ गई तो इन्वेंट्री जो है वो आ जाएगी करंट एसेट्स माइनस Liabilities, liquid assets, liquid assets आ गई तो इन्वेंट्री, करंट असेट्स और लिक्विड असेट्स का डिफरेंस होती है, इन्वेंट्री होती है, तो इन्वेंट्री आ जाएगी पचास, पाँच लाख मान ले तीन लाख बराबर दो लाख रुपए की इन्वेंट्री आ जाएगी। अब जब इन्वेंट्री अपने को मालूम हो गई तो स्टॉक टर्नओवर कैलकुलेट करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। Stock turnover is equal to cost of goods sold upon stock है, इक्वल टू सिक्स है, तो स्टॉक टर्नओवर तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो है वो अपने, चूँकि इसमें ओपनिंग स्टॉक नहीं है तो इसलिए क्लोजिंग स्टॉक के बेसिस पर करेंगे तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की अमाउंट आ जाएगी बारह लाख रुपए। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बारह लाख रुपए आ जाएगी और <clears throat> कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जब बारह लाख रुपए आ जाएगी तो सेल्स निकालना आसान हो जाएगा, क्योंकि जीपी है वो ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स है, यानी एटी परसेंट जो है उसकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होती है, तो सेल्स की अमाउंट है वो आ जाएगी हंड्रेड बाई एट्टी, तो पंद्रह लाख रुपए। तो इस तरीके से ये जो है वो अपने सेल्स की अमाउंट आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सेल्स पंद्रह लाख रुपए आ जाएगा। और इसके बाद में नेक्स्ट जो आपका रेशियो होता है फिक्स्ड असेट्स टर्नओवर रेशियो होता है, ये सेल्स के ऊपर बेस्ड है, इसलिए सेल्स अपॉन फिक्स्ड असेट्स जब अपन करेंगे तो इक्वल टू टू होता है, तो सेल्स अपने को पंद्रह लाख मालूम है तो फिक्स्ड असेट्स आ जाएगी साढ़े सात लाख रुपए। फिक्स्ड असेट्स अपने पास साढ़े सात लाख रुपए आ गई। और अपने एक बात जानते हैं कि टोटल असेट्स होती हैं, फिक्स्ड असेट्स में अपन करंट असेट्स जोड़ देते हैं तो टोटल असेट्स आ जाती हैं। फिक्स्ड असेट्स में करंट असेट्स जोड़ देते हैं तो टोटल असेट्स आ जाती हैं। साढ़े सात लाख रुपए प्लस पाँच लाख करंट असेट्स जोड़ते हैं तो साढ़े बारह लाख रुपए की टोटल असेट्स होती हैं। साढ़े बारह लाख रुपए की टोटल असेट्स हो जाती हैं। और जब असेट्स टोटल असेट्स साढ़े बारह लाख रुपए की हो जाती हैं और तो लॉन्ग टर्म डेट कितने आएंगे? लॉन्ग टर्म डेट करने निकालने के लिए अब अपने को देखिए, लॉन्ग टर्म डेट निकालने के लिए अपने को ध्यान रखना है कि जब अपन लाइबिलिटी साइड के आइटम्स लेते हैं तो उसके अंदर करंट लाइबिलिटीज़ अपने को मालूम है, अपने को शेयर होल्डर्स की इक्विटी, रिजर्व्स एंड सरप्लस यानी शेयर होल्डर्स फंड अपने को मालूम है। तो लाइबिलिटी साइड में क्या होता है? शेयर होल्डर्स फंड होता है, करंट लाइबिलिटीज़ होती हैं और लॉन्ग टर्म डेट होता है। तीन ही प्रकार की चीज़ें तो मुख्य रूप से होती हैं, इनमें से आपको दो मालूम है तो तीसरी अपने आप मालूम हो जाएगी। यानी टोटल असेट्स में से अपने शेयर कैपिटल और रिजर्व सरप्लस और करंट लाइबिलिटीज़ को माइनस कर देंगे तो लॉन्ग टर्म डेट आ जाएंगे। इस तरीके से ये जो है वो तीन लाख रुपए का लॉन्ग टर्म डेट उपलब्ध हो जाएगा। और इसके बाद में देखिए डेट कलेक्शन पीरियड है वो टू मंथ्स का दिया हुआ है और debt collection period two months दिया हुआ है तो debtors upon credit sales into hundred is equal to two है। ए, हाँ ट्वेल्व मंथ्स के हिसाब से अपन कहते हैं तो डेटर्स आ जाएंगे ढाई लाख रुपए के, डेटर्स ढाई लाख रुपए के आ जाएंगे। और इसके बाद में देखिए अब अपने को ये पता लग गया कि करंट असेट्स के अंदर अपन क्या क्या लेते हैं। करंट असेट्स के अंदर स्टॉक, डेटर्स और कैश, ये यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन के हिसाब से तीन इन्फॉर्मेशन अपने पास उपलब्ध होती हैं। उनमें से दो अपने को पता है, स्टॉक और डेटर्स, तो करंट असेट्स में से बाकी दो को लेस कर देंगे तो पचास हज़ार रुपये का कैश अमाउंट आ जाएगा।
इस तरीके से जो अपनी जो है वो बैलेंस शीट अपने आप तैयार हो जाएगी। इस बैलेंस शीट में अपने शेयर कैपिटल अपने को पाँच लाख दिए हुए हैं, रिजर्व एंड सरप्लस ढाई लाख के दिए हुए हैं। लॉन्ग टर्म डेट अपने तीन लाख रुपए निकाले थे, करंट लाइबिलिटीज अपने दो लाख रुपए निकाले थे, तो साढ़े बारह लाख रुपए का टोटल हो गया। और इसी तरीके से फिक्स्ड एसेट साढ़े सात, स्टॉक दो लाख रुपए, डेटर्स ढाई लाख रुपए और कैश एंड बैंक पचास हज़ार रुपये, तो टोटल साढ़े बारह लाख रुपए का ये टोटल अमाउंट हो गया। ठीक है, तो आज आपके लिए इतना ही। ये इसका जो भी आपका जो टेक्स्ट फॉर्म में है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।